देवउठनी एकादशी जैसे आषाढ़ म एकादशी आथे दूसर पक्ष के ओला देवशयनी एकादशी बोलथे। वइसने आषाढ़ के बाद चतुर्मास माने चार मास तक देव मन शयन म रथे, जेकर नाम से ही देवउठनी एकादशी ह होथे कार्तिक म। कार्तिक के शुक्ल पक्ष के एकादशी के दिन ल वही दिना गन्ना के पूजा भी करथे, वही दिना तुलसी जी के विवाह भी होथे भगवान शालिक राम जी के साथ म, विष्णु जी के साथ म। यही यादगार म ओला गन्ना के एकर बर के वही दिन ला गन्ना ला काट के ला के ओकर भी वो ओकरे मंडप बने रहिस पहली, ओकरे नाम से ही ओला लेके आथे। जो तुलसी के विवाह जैसे तुलसी जब दू पत्ता के रथे तभे ओला सावन में निकाल के ओला लगाना चाहिए और ओकर बाद ओला पूरा चार महीना तक जतका बड़े हो जाए वो पेड़ ह, वही पेड़ के ही शादी करना चाहिए, ऐसे नियम है ओकर। और वो हिसाब से जो पूजा करते हैं वही है तुलसी विवाह है। और पहली के जगह तुलसी है ओकरे पूजा पूजा खाली करे में कोई दोष नहीं है, मगर हाँ ओकर विवाह नहीं करना चाहिए। विवाह करना है तो ओला पहली जब सावन में छोटे से पौधा प्राप्त होथे ना, ओकरे समय ले ही ओला गमला वगैरह में कुछ में भी लगा के रख के फिर ओकर साथ शालिक राम जी के ओकर शादी करना चाहिए, धूमधाम के साथ जसना बन जाए अपन। अब यही एकादशी के दिन ले ही फिर ओकर तहाँ ए पार में जैसे आंवला भी है, आंवला आंवला नवमी के दिन आंवला ला अब कार्तिक महीना में, कार्तिक के महीना में आंवला नहीं खाना चाहिए, लेकिन अभी जो है ओकर पूरा महीना भर पूजा होथे, आखिरी में पूर्णिमा के बाद ले तहाँ फिर चालू करते हैं ओला। एकरे नाम से आंवला के भी धात्री देवी के रूप में ओकर पूजा करे जाथे। आंवला ये सब कार्तिके महीना में होथे। वही दिन ले जब देवता मन अभी चार महीना चतुर्मास में शयन में रहते हैं, वो दिन ले जागृत हो जाते हैं। एकरे नाम से जब देव मन जग गए हैं करके तो अघन में माघ में फिर शादी है, अच्छा उत्सव वाला कार्य है, मांगलिक कार्य है, फिर ओकर बाद तहाँ चालू हो जाते। देव उठनी एकादशी के बाद से ये सब कार्यक्रम फिर चालू होते पुनः, और चार महीना तक ओकरे बर वह वर्जित रहते।